हेलो फ्रेंड्स आप लोग का बहुत बहुत पॉगत है स्टेडी पॉइंट यूटूब चैनल पर और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो शेशन में हम लोग साइन्स के कुछ बहुत इंपोर्टन ट्वेंटी कोशन को डिसकस करेंगे जो कि आपकी एक्जाम पॉइंट ऑफ इस बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन आप लोग ने कहाता है कि कोशन के और भी कोशन बढ़ाया जाया देखिए अभी 20 कोशन को रखते हैं दीरे दीरे कोशन को और बढ़ा दिया जाएगा 30 कोशन को मैं सॉल्व कराऊंगी देखिए अभी साइंस को भी कोशन को देख रहे ह जिसका आंसर आप हो कमेंट च्छिकशन में देना होगा तो वीडियो को आप लोक लाइक and share ज़रू करेगा अगर किसी भी कोशन में डाउट हो तो कमेंट च्रिकशन में ज़रूर बूझेगा रिपलाय मैं ज़रूर दूगी तो चली हम लोग अपने डिसकरिशन स्टार्ट करते हैं, गर आपको किसी भी कोशन का आंसर आता है, तो उसको आप कमेंट सेक्षन में एटम्ब भी कर सकते हैं, कोशन है, विद्धूत उत्पन करने के लिए कौन सी धातू का उप्योग किया जाता है, आपके सामने यहां पे चार आप्शन दिया हुआ है, यूरेनियम, लोह तांबा या एलमूनियम, और इस कोशन का करेक्ट आंसर होगा आपका, आप्शन नमबर ए, जो की है यूरेनियम, ठीक है, देखे, परमाणू उर्जा से विद्धूत उत्पन करने हेतू, परमाणू से इंत्रों में, हम लोग यूरेनियम धातू का प्योग करते हैं, ठीक ह तो इध्यान रखेगा, ओप्शन ए हो जाएगा हमारा यहाँ पर, करेक्ट आंसर, नेक्ट कोशन पर आपके सामने कि गेहू की खेती के लिए कौन सा उर्वरक अधिक मात्रा में उप्योग करेंगे, ठीक है, चार ओप्शन आपके सामने दिया हुआ है, कोशन फिर से जादा होता है, ठीक है, और इसे बाजार में लोग यूरिया के नाम से जानते हैं, ठीक है, यूरिया में नायट्रोजन की मात्रा कित्ती होती है, 46% होती है, ठीक है, जो की वनस्पतियों की वृद्धी में बहुत ही helpful होते हैं, नेक्ट कोशन पर आपके सामने, चूहा मारन का जहर किस रसायनिक पदार्थ से बनता है, ठीक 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 है, ठी पीतल में कौन सी धातू होती है पीतल में कौन सी धातू होती है सामने 4 Opsion दिया हुआ है और इस göstset हो यहागा तांबा और जस्त सुधे कितना परसंद होता है तेके पीतल एक मिश्र होती हें घिज्पटा जोते इसमें तांबा जो एस्पिरीन कहां से मिलती है और इस कोशन करेक्टांस होएगा पेड से ठीक है एस्पिरीन एक एंटुपायरेटिक ज्वर या दर्दनाशक औशदी होती है जिसे विलो व्रिश या ज्ञानियों से प्राप किया जाता है विलो व्रिश ठीक है नाम याद रखेगा इसके कौन से छेत्रों में शीतोष कटिवंदिये छेत्रों में पाये जाते हैं ठीक है बस अभी याद रखेगा एस्पिरीन कांस मिलता है यह हमको मिलता है एक पेड से तहां पर ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा आप लोग और ल या लोहा तो मायो ग्लोबिन में जो धातू होती है वो होती है ठीक है मायो ग्लोबिन में लो धातू पाया जाता है और मायो ग्लोबिन समानते है लोहा और ऑक्सीजन युक्त प्रोटीन होता है जो सबी स्थन धायों की मांस फिर्शों में पाया जाता है तो यहां पर डी हो बनेगा राक बनेगा मिट्टी या वाटर तो इस कोशन का करेक्ट आंस हो जाएगा ऑप्शन डी ठीक है मार्शन मुवी आये थी होलिवुड मुवी आये थी मार्शन उसमें यह प्रोसेस करके दिखाया भी गया है वह भी कहां पर मार्श पर ठीक है और यह एक ओश्मा छेपी अभिक्रिया होती है जिसमें जो है तीवर विस्फोर्ट के साथ अधिक मात्रा में ओश्मा यानि की हीट उत्वन में होती है नेक्स्ट कोशन है हमारा चुम्ब किये सुई किस तरफ संकेत करती है ठीक है यह पर आप लोग ध्यान दिजेगा नौर्थ एनी की बीच में होता है नौर्थ एस्ट एस्ट और यहां पर होता है साथ वेस्ट और यहां पर होता है नौर्थ वेस्ट ठीक है इसी जो यह ग्रीन वाला पार्ट है इसको में लोग स्टब डिरेक्शन कहते है और जो रेड वाला पार्ट है इसको में लोग डिरेक्शन कहते है ठीक है रेड वाला डिरेक्शन और ग्रीन वाला स्टब डिरेक् अगला प्रेशन है महासागर में उची जल तरंगे कैसे उत्पन होती है चार आपके सामने दिया हुआ है भुकम्प से, सूर से, तारो से या चंद्रमा से और इस कोशन करेक्ट आसवाएगा चंद्रमा से, ठीक है, महा सागर में उची जल तरंगे चंद्रमा से उत्पन होती है, कैसे, देखें, महा सागरों में जो व्रहत जौर एवं जो भाटा पूर्णमा के दिन जो है, चंद्रमा सूर्गया पेक्षा, पृत्वी के अधिक निकट होने के कारण, जौर भाटा की क् कार मंत की सब्तमी और अस्टमी को आता है, ठीक है, इतना डिटेल में नहीं जाना है आपको, बस यह ध्यान देना है, कि महा सागर में जो ऊची जल तरंगे उत्पन होती है, यह जो है, चंद्रमा से होती है, यह कोशन अक्षर एक्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, नेक् अमल वर्शनी की ऐसे डेन में क्या क्या होता है, सल्फर डायक्साइड, सल्फर डायक्साइड और नाइट्रस अक्साइड, यह होता है, ठीक है, यह भी पूछा एक्जाम में तो याद रखेगा, जो कार खाने के धुएं तथा जीवाश इधनों के देहन से उत्पन होते है और यह वर्शा की ब्योंदों के साथ मिल करके क्या बनाते है, नाइट्रिक अमल, नाइट्रिक अमल यह नाम याद दे के क्योंकि यह भी एक्जाम में पूछा जाता है, जो की पेड़ पौधो और जो इमारत होती है, मॉनेमंट्स होते हैं, बिल्डिंग्स होती हैं, उनके सोने को घोला जा सकता है, चार अप्शनार को सामने दिया हुआ है, तो यह है तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अमल तता एक भाग नाइट्रिक असिट के मिश्रण में, यानि कि रेशियो क्या होगा आपका, 3 to 1, ठीक है, तीन भाग रहेगा किसका, हाइड्रोक्लोरिक अमल का यानि कि HCL का और एक होगा नाइट्रिक असिट का, ठीक है, C हो जाएगा हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर, अगला प्रेशन है, श्वेद प्रकास को नली में कैसे पैदा करते हैं, ठीक है, इस कोशन का करेक्ट आंसर होगा, तन्तु यानि कि फाइबर को गरम करके, ठीक है, कांच की नलिका में, और और पारे के मिश्रित वाश्प से विद्धूद विसर्जन द्वारा स्वेद प्रकाश उत्पन किया जाता है, याद रखिएगा, कांच की नलिका में, और और पारे के मिश्रित वाश्प से, और और पारे के मिश्रित वाश्प से, और पारे मतलब कैसे संपीटिद ग्यास को छोड़ने से ठीक है option B हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही answer अगला प्रेशन आपके सामने प्रकाश में सात रंग होते हैं रंगों को अलग करने का क्या तरीका है आपके सामने चार option दिया हुआ है और इस question को correct answer हो जाएगा option A ठीक है एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग हिया जा सकता है देखे जब सूरिस के प्रकाश को किसी प्रिज्म से गुजारा जाता है तो उसमें विभिन वर्णों के अलग अलग तरंग that के कारण वह सात रंगों को रंग कौन I B G Y O R कभी-कभी एकजा में पूछा राता है यह जो सात रंग होते हैं जिनकी वेवलेंध अलग-अलग होती है यह जो गुरूप है कभी-कभी इस गुरूप का क्रम पूछ लेते हैं और कभी-कभी आपसे पूछते हैं यह तो हमेशा पूछा आता है कि जो विव-ग्योर दिया हुआ है यह जो कलर्स होते हैं क्या इन में ब्लैक कलर होता है या नहीं तो आपको याद रख लेना है यहाँ पे जो B है यह किसको बता रहा है यह बता रहा है ब्लू को ठीक है ब्लू को बता रहा है ना कि black को, तो black नहीं होता है, यह आप लोग ध्यान दिजेगा, और याद कलेजेगा, विब ग्योर, V for violet, I for indigo, उसके बाद B for आपका क्या होगा, blue, वही आसमानी, G for green, और Y for yellow, O for क्या होगा आपका, orange, और R for, क्या होगा यह, red, ठीक है, यह आपके अधरन black नहीं होता है, ए अगला प्रश्न आपके सामने, सूर ग्रहन तब होता है, जब, कब होता है, बताई है, चार ओप्षन आपके सामने दिया हुआ है, जब चंद्रमा बीच में हो, पृत्वी बीच में हो, सूर बीच में हो, या सूर चंद्रमा पृत्वी एक रेखा में हो, और ब्रहस्पती उस रेखा में ना हो, ठीक है, तो इस कोशिन का करेक्ट टांसर होगा, सूर ग्रहन तब होता है, जब चंदर्मा बीच में होता है, यह हो जाएगा यहाँ पर अपसलुटली करेक्ट टांसर, जब सूर और प्रित्वी के बीच में चंदर्मा आ जाता है, तो सूर ग्रहन होता ह और जब सूर और चंदमा के बीच में प्रित्वी आ जाता है तो चंद ग्रहन होता है ठीक है जब चंदमा बीच में आएगा तब क्या होगा सूर ग्रहन जब प्रित्वी आएगी तो चंद ग्रहन याद रख लिजेगा अगला प्रशन है लोलक की काल अवधी यानि कि टाइम period कितना होता है और इस question का correct answer हो जाएगा हमारा option B लंबाई के ओपर निर्वर करेगा ठीक है एक set इसका time period नहीं है depend करता है किस पर लंबाई पर तो option B हो जाएगा यहाँ पर हमारा सही answer next question है आपके सामने question है तैरने के तलाब में तैरने से मनुष की तवचा जल जाती है क्यों कि क्लोरीन के कारण ठीक है तलाब में तैरने से क्लोरीन की अधिकता से मनुष की तवचा skin जो है जल जाती है और generally जो क्लोरीन का प्रयोग हम वोग जल में जो गंदगी होती हैं उनको दूर करने केंके लिए जाता है तो भी हो जाएगा हमारा इस Monroe का करेक्ट अंसर जब व्यधूत ऊर्जा गति में परिवर्टित होतीं ही तब क्या होता है तब क्या होता है कोई उस्वा की हा जैसा कि आखो पता कि उर्जा शर्णच्षं का नियम क्या कहता है कि जब विद्दुत उर्जा को गतिज उर्जा में परिवर्ति किया जाता है यह जो प्रिंस्पले कभी कभी एकजाम में यह पुछाता तो आपको याद रख लेना है तो फिलाल हमारा option A हो जाएगा यहाँ पर सही answer next question है शक्कर के केवडन जिसको इंगलिशम बोलते हैं fermentation से क्या बनता है आपके सामने चार option दिया हुआ है ethyl alcohol, methyl alcohol, acetic acid या chlorophyll तो शक्कर के fermentation केवडन से बनता है ethyl alcohol जैसा कि आपको पता है कि शक्कर में glucose और fructose का मिक्षन होता है शुगर होती है वो glucose और fructose का मिक्षन होता है और इसमें fermentation से ethyl alcohol का निर्माड किया जाता है fermentation मतलब केवडन से ठीक है जिसे हम लोग सिरका भी कहते हैं और इसकी जो स्मेल होती है बहुत ही तीशन होती है और इसका taste कैसा होता है खट्टा होता है ठीक है यह आपको याद रटना है कि शक्कर में यानि शुगर में क्या-क्या होता है glucose और fructose ठीक है इसके जो fermentation से ethyl alcohol का निर्माण होता है इसको हम लोग क्या बोलते है सिरका ठीक है इसकी जो स्मेल होती ही बहुत तेज होती है और इसका taste कैसा होता है खट्टा होता है तो मैंने आपसे कहा था कि एक last question जीके करेंगा जिसका answer आपको कमेंट लोगों ने दिया था तो इस question option दिया हुआ बी एन गौडगिल बी के आर वी राओ ठीक है पी सी महा लोमनिस और सी एन वकीड तो इस question का answer आपको comment section में जरूर दीजेगा और वीडियो को like share करना ना बुलेगा thank you so much for watching thank you